गर्बवती महिलाओं को ये तीन बाते हमेशा ध्यान लखनी चाहिए दोस्तो हर महिला यही चाहती है कि जब उसकी संतान जन्म ले तो वो पूरी तरह स्वस्त हो उनके बच्चे किसी भी तरह अपंग ना हो इसके लिए शिव महापुराण के अनुसार हर महिला को ये तीन बाते हमेशा ध्यान लखनी चाहिए नमबर दीन गर्ब में जब तक संतान रहे तब तक द्वार पर आने वाली गाय को हमेशा एक रोटी खिलाएं गर्बबदी महिला को गाय को अपने द्वार से कभी नहीं भगाना चाहिए नमबर दो नौ महीने तक जब तक नादी का गर्ब रहे उसके पलंग के नीचे ज़ाडू कभी भी नहीं रखना चाहिए पहले महीने से अंतिम महीने तक ये बात हमेशा ध्यान लखें नमबर एक और सबसे ज़रूरी लेकिन इसको जानने से पहले वीडियो को एक लाइकर के चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें और कमेंट पे लिखें हर हर महादेव हर रोज श्री राम या श्री विश्न नाम का जाब करें और पाचवे या छटे महीने में एक लोटा जल महादेव पर जरूर चड़ाएं इतना करने मात्र से ही ऐसा कभी नहीं हो सकता कि आपकी संतान अपंग पैदा हो